सुप्रभात बच्चों, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब कुशल मंगल हैं। बच्चों, आपको पता है आज कौन सा दिन है? बताइए तो। सोमवार के बाद वाला दिन कौन सा होता है? क्या आप बता सकते हैं महात्मा गांधी जी का जन्मदिन किस दिन मनाया जाता है और कौन से महीने में मनाया जाता है? और महात्मा गांधी जी का जन्म किस वर्ष हुआ था?
तो चलिए बच्चों, हम आपके पाठ्य पुस्तक कोपल से इस पाठ को पढ़ते हैं। दिन, महीने, साल। सबसे पहले हम जानेंगे दिन और सप्ताह के बारे में। सबसे पहले हम जानेंगे दिन के बारे में। एक दिन में बच्चों 24 घंटे होते हैं। 12 घंटे का दिन होता है और 12 घंटे का रात। बच्चों, सात दिनों के समूह को सप्ताह कहा जाता है और एक सप्ताह में सात दिन होते हैं। चलिए सात दिनों को जानते हैं। बच्चों, इन्हें वार भी बोला जाता है। अब सप्ताह का पहला दिन होता है रविवार। इसे इतवार भी कहते हैं। अंग्रेजी में इसे संडे कहते हैं। र वी रवि वार वार रविवार, यानी वार जो शब्द है वो सभी नामों के साथ जुड़ा हुआ है। सप्ताह का दूसरा दिन है सोमवार। सोम सोम वार वार सोमवार, यानी इसको इंग्लिश में बोलते हैं मंडे। सोमवार के बाद आता है मंगलवार। मंगल और वार, इसे इंग्लिश में बोलते हैं ट्यूसडे। इसके बाद आता है बुधवार, यानी इसे अंग्रेजी में बोलेंगे वेडनेसडे। बुधवार के बाद आता है गुरुवार। गुरु गुरु वार वार गुरुवार, यानी इसको इंग्लिश में बोलते हैं थर्सडे। इसे बृहस्पतिवार भी कहते हैं। गुरुवार के बाद आता है शुक्रवार, इसे इंग्लिश में बोलते हैं फ्राइडे। सप्ताह का आखिरी दिन है शनिवार, इसको इंग्लिश में बोलते हैं सैटरडे। आप भी बच्चों मेरे साथ बोलो, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार। अब जानते हैं महीने के बारे में। बच्चों, चार सप्ताह के समूह को महीना कहते हैं। एक महीने में तीस या इकतीस दिन होते हैं, पर फरवरी के महीने में अट्ठाईस या उनतीस दिन होते हैं।
सामान्यतः फरवरी में 28 दिन होते हैं, पर लीप ईयर यानी लौत वर्ष पड़ने पर 29 दिन हो जाते हैं फरवरी में। ऐसा हर चार साल बाद एक बार होता है। अब हम बारह महीनों के नामों को जानेंगे। सबसे पहला साल का सबसे पहला महीना होता है जनवरी। इसको अंग्रेजी में जनवरी कहते हैं, जो इकतीस दिन का होता है। दूसरा महीना है फरवरी, जो 28 या 29 दिन का होता है। इसको इंग्लिश में फेब्रुअरी कहते हैं। तीसरा महीना है मार्च, इसको अंग्रेजी में मार्च ही कहते हैं, जो 31 दिन का होता है। मार्च के बाद होता है अप्रैल, जिसे इंग्लिश में अप्रैल कहते हैं, जो 30 दिन का होता है। फिर होता है मई, जिसको इंग्लिश में मई कहा जाता है। उसके बाद आता है जून, जिसे इंग्लिश में भी जून कहते हैं। फिर होता है जुलाई। जुलाई इंग्लिश में भी इसे जुलाई ही कहते हैं। जुलाई के बाद आता है अगस्त, इसे इंग्लिश में अगस्त कहा जाता है, जो 31 दिन का होता है। उसके बाद आता है सितंबर, इसको इंग्लिश में सितंबर कहते हैं, जो 30 दिन का होता है। सितंबर के बाद आता है अक्टूबर, इसको इंग्लिश में अक्टूबर बोला जाता है, जो 31 दिन का होता है। अक्टूबर के बाद आता है नवंबर, इसे इंग्लिश में नवंबर कहा जाता है, जो 30 दिन का होता है। और साल का अंतिम महीना होता है दिसंबर, यानी दिसंबर, जो 31 दिन का होता है। बच्चों, ये तो थी अंग्रेजी महीनों के नाम। हिंदी के महीने के नाम कुछ अलग होते हैं। इनमें सबसे पहला महीना होता है चैत्र, उसके बाद आता है वैशाख, फिर ज्येष्ठ, फिर आषाढ़, फिर श्रावण, भाद्रपद, आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ और अंतिम महीना होता है फाल्गुन। यानी हिंदी कैलेंडर में चैत्र से महीना शुरू होता है और अंग्रेजी में जनवरी से। पक्ष, पंद्रह दिन को पक्ष कहा जाता है, यानी एक महीने में दो पक्ष होते हैं। एक होता है शुक्ल पक्ष, दूसरा होता है कृष्ण पक्ष। ये जो पक्ष होता है ये चंद्रमा के आधार पर होता है। जब चंद्रमा का आकार बढ़ता रहता है तब वह शुक्ल पक्ष होता है और जब चंद्रमा का आकार घटता रहता है तब वह कृष्ण पक्ष कहलाता है।
तो बच्चों, हम इस पाठ से कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को फिर से दोहराते हैं। साल में बारह महीने होते हैं। हर एक महीने में तीस दिन होते हैं। पंद्रह दिन के समूह को पक्ष कहा जाता है। दो पक्ष होते हैं, शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष। एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं। लौत वर्ष में तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। वर्ष में बावन सप्ताह होते हैं और एक सप्ताह में सात दिन होते हैं। तो बच्चों, आप सब इस पाठ को ध्यानपूर्वक घर में फिर से पढ़िए। धन्यवाद।